हे गाइज, मैं आशी और स्वागत है आप सभी को my YouTube channel Aashi Bhai में। तो गाइज आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने आधार का नाम कितने बार अपडेट कर सकते हैं, जन्मतिथि कितने बार अपडेट कर सकते हैं, एड्रेस कितने बार अपडेट कर सकते हैं और मोबाइल नंबर कितने बार अपडेट कर सकते हैं। तो गाइज आज की इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। इनसे पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो गाइज आपको बता दें, अगर आप अपने मोबाइल में चेक करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र या तो गूगल को ओपन कर लेना है। चलिए हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। तो गाइज जैसे ही हमने क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया तो आपको दिख रहा होगा सर्च बॉक्स, वहाँ पर आपको सर्च कर लेना है U I D A I. तो गाइज इतना लिखने के बाद आपको इंटर बटन प्रेस कर देना है। जैसे ही हमने इंटर बटन प्रेस किया तो देखो गाइज आपके सामने फिर से एक न्यू पेज खुल जाता है, जो फर्स्ट में लिखा हुआ है U I D A I. आपको सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हमने क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से एक न्यू पेज खुल जाता है, जो यहाँ पर आपको अपने पसंदीदा भाषा चयन करने को बोला जाएगा। तो गाइज आपको बता दें, अगर आप अपने मोबाइल में चेक कर रहे हैं तो राइट साइड में आपको थ्री डॉट दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आपको डेस्कटॉप मोड साइड पर कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे ही हमने लैंग्वेज को सिलेक्ट किया तो देख सकते हैं गाइज यहाँ पर U I D A I का होम पेज खुल चुका है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको चले जाना है माई आधार पर। इसके बाद गाइज आपको दिख रहा होगा update demography data and check status, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो गाइज जैसे ही हमने क्लिक किया तो देखो गाइज यहाँ पर फिर से एक न्यू पेज खुल जाएगा, जो फर्स्ट में है इंटर आधार। तो गाइज यहाँ पर आपका आधार नंबर डाल लेना है। इसके बाद आपको नीचे दिख रहा होगा कैप्चा कोड, तो गाइज आपको कैप्चा कोड को भी यहाँ पर भर लेना है। तो चलिए कैप्चा कोड को भी भर लेते हैं। गाइज कैप्चा कोड भरने के बाद आपको नीचे दिख रहा होगा सेंड ओटीपी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे गाइज तो ओटीपी जनरेट सक्सेसफुली। आपको बता दे जो आपके आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वहां पर छः अंक का ओटीपी चला जाएगा, वहां से देखकर आपको यहां पर ओटीपी को डाल देनी है। तो चलिए सबसे पहले ओटीपी को यहाँ पर डाल देते हैं। इसके बाद गाइज आपको दिख रहा होगा लॉगिन का ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। हमने जैसे ही लॉगिन पर क्लिक किया तो देखो गाइज आपका जो आधार का मेन प्रोफाइल है यहाँ पर शो कर जाएगा। तो गाइज आपको बता दें चेक करने के लिए सबसे पहले आपको चले जाना है एड्रेस अपडेट पर, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखो गाइज फर्स्ट में ऑप्शन है अपडेट आधार ऑनलाइन, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने क्लिक किया तो देखो गाइज यहाँ पर फिर से एक न्यू पेज खुल जाएगा, जो फर्स्ट में लिखा हुआ है नेम। तो गाइज आपको बता दें आधार कार्ड बनने के बाद आप नाम को दो बार सुधार सकते हैं, यानी अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद है डेट ऑफ बर्थ। तो गाइज आपको बता दें आधार बनने के बाद आप लाइफ में एक बार जन्मतिथि को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद है जेंडर यानी लिंग, तो गाइज़ ये भी आप एक बार कर सकते हैं। इसके बाद है एड्रेस। गाइज़ आपको बता दें एड्रेस में कोई लिमिट नहीं होता है, आप कितने बार भी अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद हो गया मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर को भी आप अनेक बार कर सकते हैं, इसमें कोई लिमिट नहीं होता है। तो गाइज़ मेरे द्वारा बताया गया जानकारी आपको कैसा लगा, अपना राय कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं किसी न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।